Hello friends, welcome to use of time by anupriya anand। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलते हैं आज के इम्पॉर्टेंट जनरल अवेयरनेस की ओर, जो कि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको एक बार रिमाइंड करवाना चाहूँगी कि हर रोज़ शाम आठ बजे use of time by anupriya anand में जनरल अवेयरनेस अपलोड होती है और हर रोज़ सुबह छः बजे मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। चलते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ओर। देखिए नंबर वन, कृत्रिम वर्षा करने में प्रयुक्त रासायनिक को क्या कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, नंबर वन रजत नाइट्रेट, नंबर दो रजत आयोडाइड, नंबर तीन रजत नाइट्राइट या नंबर चार रजत क्लोराइड। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, रजत नाइट्राइट इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर टू, नाभिकीय विखंडन द्वारा बिजली उत्पादन के लिए नाभिकीय रिएक्टर में सामान्यतः प्रयोग किए जाने वाले तत्वों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, ए रेडियम, दो प्लूटोनियम, तीन यूरेनियम या चार टीरियम। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, यूरेनियम इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर थ्री देखिए, ऐसे युगल जिसका रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी है, उसके बच्चों में निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग पाया जाएगा? ऑप्शन देखिए, एक केवल ए और बी, ऑप्शन दो ए बी तथा ए बी, ऑप्शन तीन ए बी ए बी तथा ओ, या ऑप्शन चार केवल ए बी। दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है ए बी तथा ए बी इसका सही आंसर होगा। सवाल किया गया है ऐसे युगल जिसका रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी है, उसके बच्चों में निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग पाया जाएगा, कौन सा ब्लड ग्रुप पाया जाएगा? तो ए बी तथा ए बी, ये इसका सही आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर चार, निम्नलिखित में से किस लेखक ने साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार ठुकराया? ऑप्शन देखिए, विंस्टन चर्चिल, ऑप्शन दो ज्यां पॉल सार्त्र, ऑप्शन तीन बेरिस पास्टरनेक, पास्टरनेक सॉरी बेरिस बेरिस पास्टरनेक या ऑप्शन चार प्रेमचंद। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, बेरिस पास्टरनेक इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर पाँच, वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग करना भूल जाते हो, शेयर ज़रूर कीजिए वीडियो को। देखिए नंबर फाइव, चंडीगढ़ का वास्तुविद लेख कोर्बुजिया किस देश का राष्ट्रिक था? ऑप्शन देखिए, नीदरलैंड्स, ऑप्शन दो पुर्तगाल, तीन यूके या चार फ्रांस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। जी हाँ, फ्रांस, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नंबर सिक्स, अलरूबन अलरूनी भारत के भारत में किसके साथ आया था? अलबरूनी भारत में किसके साथ आया था, ये हमारा सवाल है। देखिए ऑप्शन महमूद गजनी, ऑप्शन दो सिकंदर, तीन बाबर या चार तैमूर। अलबरूनी भारत में किसके साथ आया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ, महमूद गजनी के साथ अलबरूनी भारत में आया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन यह तय करता है कि कोई विशेष विधेयक धन विधेयक है या नहीं? ऑप्शन देखिए, एक राष्ट्रपति, दो लोकसभा के अध्यक्ष, तीन राज्यसभा के सभापति या चार वित्त मंत्री। इसमें से कौन ये तय करता है कि कोई विशेष विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो। जी हाँ, लोकसभा के अध्यक्ष ये तय करते हैं कि कोई विशेष विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये लोकसभा के अध्यक्ष तय करते हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर आठ, निम्नलिखित में से वह मजदूर संघ कौन सा है जो कांग्रेस पार्टी से जुड़ा है? अब इसमें से कौन सा वह मजदूर संघ है जो कांग्रेस पार्टी से जुड़ा है? ऑप्शन देखिए, अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस, ऑप्शन दो भारतीय राष्ट्रीय मजदूर संघ कांग्रेस, ऑप्शन तीन centre for Indian trade unions, option चार हिंद मजदूर सभा। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है भारतीय राष्ट्रीय मजदूर संघ कांग्रेस। ये वो मजदूर हैं जो संघ, ये वो वो मजदूर संघ है जो कि कांग्रेस पार्टी से जुड़ा है, भारतीय राष्ट्रीय मजदूर संघ कांग्रेस। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर नाइन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता समाप्त की गई थी? ऑप्शन देखिए, अनुच्छेद चौदह, ऑप्शन दो अनुच्छेद अठारह, ऑप्शन तीन अनुच्छेद सत्रह या ऑप्शन चार अनुच्छेद उन्नीस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद सत्रह इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर दस, निम्नलिखित एक विषम संयोजन है, वह क्या है? ऑप्शन देखिए, फास्टीवाद तानाशाही, ऑप्शन दो व्यक्तिवाद राज्य नियंत्रण, ऑप्शन तीन आईबीआरडी ऋण या ऑप्शन चार महात्मा गांधी अहिंसा। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। जी हाँ, व्यक्तिवाद राज्य नियंत्रण, ये इसका सही आंसर है, याद रखना है। और मैं फिर से कह रही हूँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Use of time by anupriya anand को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। हर रोज़ सुबह छः बजे सिक्स ए एम में मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर और हर रोज़ रात आठ पी एम में most important G K G S G A का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विज मिलता है, जो कि आने वाले हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगला प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से साइमन कमीशन का गठन किया गया था? ऑप्शन देखिए, एक, भारत में विधानमंडलों की समीक्षा करना। ऑप्शन दो, आगे और सुधार करने के लिए भारत के उपयुक्त, भारत की उपयुक्तता की समीक्षा करना, या ऑप्शन तीन, वाइसराय की स्थिति की समीक्षा करना, या ऑप्शन चार, भारत के लिए एक संविधान की समीक्षा करना। क्या लगता है कौन सा इसका सही आंसर होगा? इसका सही आंसर होगा दोस्तों भारत के लिए एक संविधान की समीक्षा करना। ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर बारह। निम्नलिखित में से किस देश में विमानमंडल का अपर सदन निम्न में से अधिक शक्तिशाली होता है? ऑप्शन देखिए, एक ब्रिटेन, दो फ्रांस, तीन श्रीलंका या चार संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब्रिटेन। जी हाँ, यहाँ सवाल पूछा गया है निम्नलिखित में से किस देश में विमानमंडल का अपर सदन निम्न सदन से अधिक शक्तिशाली है, तो इसका सही आंसर होगा ब्रिटेन। ओके, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर तेरह। औरंगजेब की मृत्यु निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? ऑप्शन देखिए दोस्तों, एक अहमदनगर, दो औरंगाबाद, तीन इलाहाबाद या चार लाहौर। इसमें से कौन सा स्थान है जहां पर औरंगजेब की मृत्यु हुई थी? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। जी हाँ, ऑप्शन दो औरंगाबाद में ही औरंगजेब की मृत्यु हुई थी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर चार चौदह। सेंट फ्रांसिस जेवियर के पार्थिव अवशेष निम्नलिखित में से किस स्थान पर रखे हैं? ऑप्शन देखिए, एक बेलांकनी चेन्नई, ऑप्शन दो से कैथेड्रल वेल्ला यानी गोवा, ऑप्शन तीन basilica of Bom Jesus Velha, option चार सेंट जेवियर चर्च मुंबई। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस जो कि वेल्हा गोवा है, ये इसका सही आंसर होगा, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर पंद्रह। निम्नलिखित में से सबसे पहला खलीफा कौन था? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर एक Suleiman the great, option number दो अबू बकर, ऑप्शन तीन इमाम हुसैन या चार कॉन्स्टेंटाइन। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। जी हाँ, अबू बाकर इसका सही आंसर है। अबू मलिक मत समझ लीजिएगा, अबू बाकर इसका सही आंसर है। और क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से सबसे पहला खलीफा कौन था? अबू बाकर, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर सोलह। निम्नलिखित में से किसने भारत का सबसे पहले चढ़ाई थी की, सॉरी सबसे पहले चढ़ाई की, निम्नलिखित में से कौन, किसने भारत की सबसे पहले चढ़ाई की? तो ऑप्शन देखिए, जारकोस, जारकोस नंबर दो, अलेक्जेंडर, नंबर तीन डेरियस वन, नंबर चार सेल्यूकस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, जी हाँ डेरियस वन इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से उत्पन्न होता है? ऑप्शन देखिए पोलियोमाइलाइटिस, ऑप्शन दो मलेरिया, ऑप्शन तीन कुकर खांसी, ऑप्शन चार दाद। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन इसका सही आंसर है पोलियोमाइलाइटिस, इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर अठारह, निम्नलिखित में विटामिन बी कौन सा है? ऑप्शन देखिए एक रेटिनॉल, दो थायमीन, तीन रिबोफ्लोविन रिबोफ्लेविन, ऑप्शन चार एस्कॉर्बिक एसिड। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ थायमीन इसका सही आंसर है। देख लीजिए सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी है? तो थायमीन, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन देखिए एक अधिसंख्य जीवों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है। ऑप्शन दो अधिसंख्य अधिसंख्य वायरसों और जीवाणु में अनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है। ऑप्शन तीन सभी वायरसों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है, या ऑप्शन चार सभी वायरसों में अनुवांशिक पदार्थ आरएनए होता है। इसमें से सही आंसर कौन सा होगा? दोस्तों इसमें से सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है, तो ये कथन सत्य है जो कि अधिसंख्य जीवों में अनुवांशिक पदार्थ डीएनए होता है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर बीस, रोगजनक जीवाणु निस्सारित करते हैं क्या? ऑप्शन देखिए एक प्रतिजन, दो प्रतिरक्षी, तीन हार्मोन या चार इंटरफेरॉन। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ प्रतिजन इसका सही आंसर है। रोगजनक जीवाणु निस्सारित करते हैं प्रतिजन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर इक्कीस देखिएगा, खाने का नमक बरसात के मौसम में गीला हो जाता है क्यों? अगर आप लोगों ने ये प्रैक्टिकल किया है और आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अभी देखिए मैं बताने वाली हूँ कि खाने का नमक बारिश के मौसम में, बरसात के मौसम में क्यों गीला हो जाता है। ऑप्शन देखिए एक सोडियम क्लोराइड आसंजक होता है, ऑप्शन दो सोडियम क्लोराइड पसीजने वाला होता है, ऑप्शन तीन सोडियम क्लोराइड में सोडियम आयोडाइड की कुछ मात्रा होती है, ऑप्शन चार सोडियम क्लोराइड में मैग्नीशियम क्लोराइड जैसी आसंजक अशुद्धता होती है। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर है सोडियम क्लोराइड में मैग्नीशियम क्लोराइड जैसी आसंजक अशुद्धता होती है, इसलिए बारिश के मौसम में खाने वाला नमक गीला हो जाता है। याद रखना है क्यों? तो सोडियम क्लोराइड में मैग्नीशियम क्लोराइड जैसी आसंजक अशुद्धता होती है, इसलिए गीला हो जाता है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर बाईस, किसी कर टैक्स का लक्षण समस्तर इक्विटी होता है यदि उसका देयता, ऑप्शन देखिए, एक करदाताओं की आय की समानुपातिक हो, ऑप्शन दो समान परिस्थितियों में करदाताओं के लिए समान हो, ऑप्शन तीन करदाताओं के व्यय के समानुपातिक हो, या ऑप्शन चार प्रत्येक करदाता के लिए समान हो। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ, करदाताओं की आय की समानुपातिक हो, ये इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर तेईस, पट्टे पर देने वाली कंपनी निम्नलिखित में से क्या चीजें उपलब्ध कराती है? ऑप्शन देखिए, एक किराए पर मशीनें तथा पूंजीगत उपस्कर, ऑप्शन दो किसी उद्यम को स्थापित करने के लिए कानूनी मार्गदर्शन, ऑप्शन तीन किराए पर कार्यालय स्थान, या ऑप्शन चार फीस पर तकनीकी परामर्श तथा विशेषज्ञ। दोस्तों मैं फिर से कह रही हूँ, आपने अगर अभी तक use of time by anupriya anand को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप और जितने भी आपके पास कॉन्टैक्ट हैं सबको शेयर कर दीजिए और ज्वाइन करने के लिए बोलिए use of time by anupriya anand। देखिए इसका आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, जी हाँ, किराए पर मशीनें तथा पूंजीगत उपस्कर, ये इसका सही आंसर है। पट्टे पर देने वाली कंपनी निम्नलिखित में से क्या चीजें उपलब्ध कराती है? तो किराए पर मशीनें तथा पूंजीगत उपस्कर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर चौबीस, यदि धन यदि धन मुद्रा कहा गया है, यदि धन बहुत अधिक हो और माल बहुत कम हो तो यह स्थिति क्या होती है? नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर एक अवस्फीति, नंबर दो स्फीति, नंबर तीन मंदी, या नंबर चार गतिरोध यानी कि गतिहीनता। इसका सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा दोस्तों, इसका सही आंसर स्फीति मुद्रा, ये इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर दो याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर पच्चीस। इसमें ऐसे ही सवाल है जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसलिए आप इससे जुड़ जाइएगा तो समझ जाइए कि आपकी तैयारी बेहतर होने वाली है। देखिए नंबर पच्चीस, यदि मांग में परिवर्तन के कारण मांग वर्ग दायों और पहली वाली कीमत पर पहुंच जाए तो मांग की गई मात्रा क्या हो जाएगी? ऑप्शन देखिए, एक कम हो जाएगी, दो बढ़ जाएगी, या ऑप्शन नंबर तीन वही रहेगी, या ऑप्शन चार संकुचित हो जाएगी। इसमें से कौन सा सही होगा? दोस्तों सवाल देखिए, यदि मांग में परिवर्तन के कारण मांग वर्ग दायों और पहली वाली कीमत पर पहुंच जाए तो मांग की गई मात्रा में क्या होगी? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, बढ़ जाएगी, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर छब्बीस, यदि मांग की आय लोच एक से अधिक है तो पण्य क्या होगी? ऑप्शन देखिए, एक आवश्यकता, दो विलासिता, तीन घटिया वस्तु, या चार उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो, जी हाँ, विलासिता, ये इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर सत्ताईस, पूंजी की सीमांत उत्पादिता डैश होती है, क्या होती है? ऑप्शन देखिए एक, नए निवेश पर प्रतिफल की प्रत्याशित दर। ऑप्शन दो, वर्तमान निवेश पर प्रतिफल की प्रत्याशित दर। ऑप्शन तीन, लाभ दर और ब्याज दर के बीच अंतर। या ऑप्शन नंबर चार, निवेशित पूंजी के प्रति यूनिट निर्गत का मूल्य। इसमें से सही आंसर कौन सा है? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। जी हाँ, नए निवेश पर प्रतिफल की प्रति प्रत्याशित दर, ये इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर अट्ठाईस। देखिए नंबर अट्ठाईस में क्या है सवाल, किसी कर की उत्फुल्लता की परिभाषा है क्या है? ऑप्शन देखिए एक, कर राजस्व में प्रतिशतता वृद्धि, कर आधार में प्रतिशतता वृद्धि। ऑप्शन दो, कर राजस्व में वृद्धि या कर राशि में प्रतिशतता दर। ऑप्शन तीन, कर राजस्व में वृद्धि या कर। ऑप्शन चार, कर राजस्व में प्रतिशतता वृद्धि। इसमें से सही आंसर कौन सा होगा? दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। जी हाँ, कर राजस्व में वृद्धि, ये इसका सही आंसर है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर उनतीस, नंबर ट्वेंटी नाइन देख लीजिए। भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में निम्नलिखित में से किस चीज का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन देखिए एक बॉक्साइट, दो सल्फर, तीन फास्फोरस या चार ग्रेफाइट। इसका सही आंसर क्या होगा? बॉक्साइट, सल्फर, फास्फोरस या ग्रेफाइट। भारी मशीनों के स्नेहक के रूप में निम्नलिखित में से किस चीज का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ग्रेफाइट। जी हाँ, ग्रेफाइट का यूज किया जाता है, ये इसका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर तीस, गियर गियर व्हील बनाने के लिए सामान्यतः प्रयोग में लाया जाने वाला प्लास्टिक का पदार्थ है, क्या है? ऑप्शन देखिए ए पॉलिएस्टर, दो नाइलॉन, तीन बेकेलाइट या चार पॉलिएस्टराइन, सॉरी पॉलिस्टाइरीन। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार। जी हाँ, पॉलिस्टा पॉलिस्टायरीन इसका सही आंसर है, याद रखना है। ऑप्शन क्वेश्चन देख लीजिए, गियर व्हील बनाने के लिए सामान्यतः प्रयोग में लाया जाने वाला प्लास्टिक का पदार्थ पॉलीस्टाइरीन हो, ये इसका सही आंसर है, पॉलीस्टाइरीन है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर इकतीस देख लीजिए, थर्टी वन, शुष्क सेल में एनोड में क्या होता है? ऑप्शन देखिए एक तांबा, दो जस्ता, तीन कैडमियम या चार ग्रेफाइट। इसमें से शुष्क सेल में क्या होता है, कौन सा सही आंसर है? ऑप्शन देखिए नंबर तीन, ये इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर तीन कैडियम होता है, सॉरी कैडमियम होता है। शुष्क सेल में एनोड में क्या होता है? तो कैडमियम होता है, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर बत्तीस, थर्टी टू देख लीजिए, सामान्य लवण को आयोडित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन देखिए, एक पोटेशियम आयोडाइड, ऑप्शन दो आयोडाइन, ऑप्शन तीन पोटेशियम आयोडेट, ऑप्शन चार सोडियम आयोडाइड। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। जी हाँ, सोडियम आयोडाइड इसका सही आंसर है। सवाल देख लीजिए, सामान्य लवण को आयोडित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोडियम आयोडाइड का, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर तेईस। सूर्य के पराबैंगनी विकिरण पृथ्वी तक नहीं पहुंचते हैं क्योंकि पृथ्वी का वायुमंडल से घिरा हुआ होता है। क्या घिरा हुआ होता है? देख लीजिए, ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड, दो अमोनिया, तीन क्लोरीन या चार ओजोन। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ ओजोन, याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और ये हमारा अंतिम प्रश्न है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मैं बार बार कह रही हूँ, आप लोग प्लीज़ शेयर जरूर कीजिएगा क्योंकि ये बिल्कुल फालतू चैनल नहीं है और इसमें फालतू क्वेश्चंस भी नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है हर परीक्षा के लिए। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वाले इसे जरूर ज्वाइन कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। देखिए सवाल क्या है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य में वन्य क्षेत्र सबसे कम है? ऑप्शन देखिए, एक गुजरात, दो उत्तर प्रदेश, तीन आंध्र प्रदेश या चार हरियाणा। और हाँ, मैं बताना चाहूँगी कि मेरी पिछली वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो आप आई बटन पर भी जाकर देख सकते हैं ऊपर, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप चेक कर सकते हैं। देखिए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, जी हाँ हरियाणा। सवाल देख लीजिए, कौन से राज्य में वन्य क्षेत्र सबसे कम है? तो हरियाणा, याद रखना है। ये हमारा आज का अंतिम प्रश्न था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। And thank you, thanks for watching my video. And हाँ, सब्सक्राइब करोगे तो ये बेल आइकन जरूर दबा देना क्योंकि मेरे द्वारा डाली गई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी अगर बेल आइकन को आप प्रेस करते हैं तो। Thank you.